समाधान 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 समाधान। समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान। समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये समाधान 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 समाधान। तनाव मन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभल ले, है इसी में शान। दूरिया दरारे मिटाए मन से, जीवन बन जाएगा खुशियों की खान, खुशियों की खान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल मित्रों, स्वागत है आप सभी का samadhan कार्यक्रम में। मित्रों, आज Valentine's Day है। सारे संसार में प्रेम दिवस के रूप में ये मनाया जाता है और लोग एक दूसरे से प्रेम का इजहार करते हैं। ये केवल युवा जोड़ों के लिए नहीं है, लेकिन सभी के लिए है। हम स्वयं से भी प्रेम करें, प्रकृति से भी प्रेम करें, अपने साथियों से भी प्रेम करें, अपने परिवार में अपने माता-पिता से प्रेम करें, परमात्मा से भी प्रेम करें। वास्तव में यदि प्रेम का स्वरूप देखा जाए तो सारे संसार में यदि प्रेम न हो तो हम संसार की कल्पना भी नहीं कर सकते, इसमें एक नीरसता सी आ जाएगी। यदि प्रेम का प्रवाह होता है तो सचमुच जीवन का आनंद होता है, वहाँ उत्साह होता है, कुछ करने की लगन होती है। इसीलिए कहा गया है शायद कि पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। प्रेम के लिए इतनी बड़ी बात कह दी गई है और साथ ही ये भी कह दिया गया है कि God is love and love is God. परमात्मा को भी प्रेम से जोड़ा गया है। तो प्रेम सचमुच बहुत महत्वपूर्ण है और आज का दिन ही प्रेम का दिवस है, तो क्यों ना आज हम प्रेम पे चर्चा करें कि प्रेम कैसा हो, किस प्रकार इसे हम बढ़ाएं और साथ-साथ किस-किस से हमारा प्रेम हो। आइए पहले अभिनंदन करते हैं आदरणीय भ्राता जी का। भ्राता जी, बहुत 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 स्वागत और अभिनंदन है आपका।
शुक्रिया।
भ्राता जी, आज चारों तरफ आप देख रहे हैं बहुत सुंदर हार्ट के शेप के बैलून्स लगे हुए हैं जो प्रेम के प्रतीक हैं।
बिल्कुल, ये प्रेम सचमुच बहुत ही निर्मल और पवित्र अभिव्यक्ति है। और जैसा आप कह रहे थे कि अगर प्रेम न हो तो शायद संसार ही न हो।
जी।
श्री कृष्ण ने गोपियों से प्रेम किया, राधा का श्री कृष्ण से प्रेम था, राम और सीता का प्रेम था, भाई बहन का प्रेम होता है। माँ अपने बच्चे को जब प्यार भरी नज़र से देखती है तो वो प्यार उस बच्चे के लिए पालना होता है, वो उसके चरित्र का, उसके व्यक्तित्व का विकास करता है। तो सचमुच प्यार तो एक गॉडली गिफ्ट है। बस जिस बात की आवश्यकता है, जैसे भगवान के लिए कहा जाता है, वो प्यार का सागर है और उसका प्यार सभी के लिए अनकंडीशनल प्यार है। उसमें कोई भेदभाव नहीं, कोई शर्त नहीं कि इससे कम करूं या इससे ज़्यादा करूं। हमारा प्रेम निस्वार्थ प्रेम हो, हमारे प्रेम में एक्सपेक्टेशंस न हो, तो हमारा प्रेम बहुत पवित्र हो जाएगा और सचमुच ये प्रेम जीवन जीने का सही आनंद प्रदान करेगा। प्रेम का अभाव।
लोगों के कदमों को भारी कर रहा है, क्योंकि रोज ऐसे केस सामने आते हैं, फोन्स आते हैं कि जिसमें पता चलता है कि जिन संबंधों में प्यार की अति होती थी, आज वहाँ प्यार का संपूर्ण रूप से अभाव हो गया है और उसके कारण स्थान ले लिया है लड़ाई झगड़ों ने। मुंह जो आमने सामने थे विपरीत दिशा में चले गए हैं।
हम्म, हम्म।
तो वास्तव में आज के समय में जबकि प्यार वासनाओं में बदल चुका है और जबकि इस प्यार के पीछे अनेक कामनाएं और अनेक तरह के स्वार्थ भरे पड़े हैं, एक निर्मल प्यार की बहुत आवश्यकता है ताकि घर घर में प्रेम की गंगा बहे, हर घर में खुशी का माहौल हो, सब एक दूसरे को देखकर प्रसन्न हो, सब एक दूसरे को देखकर ऐसा अनुभव करें ये हमारे अपने हैं। इसलिए आज का ये दिवस एक संसार के लिए एक सुंदर मैसेज देता है कि प्रेम से अपने मन को भरपूर करो और अपने परिवार में, अपने कार्य क्षेत्र पर जहाँ भी कोई कार्यरत है, प्रेम की सरिता बहा दें।
जी जी प्रता जी, लेकिन ये बात एक आती है कि हम सभी प्रेम की कामना तो करते हैं कि सभी मुझसे प्रेमपूर्ण व्यवहार करें, कोई भी मुझसे उल्टा सीधा बर्ताव करे या मुझसे घृणा रखे, ईर्ष्या रखे, ऐसा तो कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता। हर एक प्रेम चाहता है। लेकिन जहाँ तक प्रेम देने की बात आती है कि मैं सबको इक्वली प्रेम दूं, चाहे वो गरीब है, अमीर है, लड़के हैं, लड़कियां हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, तो ये जो प्रेम देने वाली जो बात आती है वहाँ पे व्यक्ति थोड़ा सा, अ, शायद कहीं मुझे लगता है कम हो जाता है। तो हम इक्वली कैसे सबको प्रेम बांटते रहें जैसे सरिता देती रहती है?
इसका कारण ये है कि प्यार की बहुत कमी है सबके पास।
हम्म।
आत्मा तो मूल रूप में प्रेम स्वरूप ही है और हमारा जो परमपिता है वो प्यार का सागर है, परंतु सब एक दूसरे से ऐसी प्यासी नजरों से देखते हैं जैसे एक भूखा मनुष्य, एक प्यासा मनुष्य पानी पाने के लिए, भोजन प्राप्त करने के लिए चारों ओर प्यासी नजरों से निहारता है। हम ये भूल गए कि हमारे अंदर प्रेम भरपूर है। इस स्पिरिचुअलिटी की आज के समय में बहुत आवश्यकता है। सब स्वयं को पहचाने। देखिए, हमारे ईश्वरीय विश्वविद्यालय में, हमारे इस कैंपस में लोग आते हैं, मैं पहले से ही सुनता था, बिल्कुल फॉर द फर्स्ट टाइम मैंने कभी अब से 40 साल 42 साल पहले सुना होगा, कोई एक प्रोफेसर गुजरात से, पाटन गुजरात में एक जगह है, हमारे यहाँ आया, उसने पहले शब्द बोले, यहाँ तो प्यार से भरपूर देवी देवता रहते हैं।
हमें लगा हम देवी देवता हैं क्या, और हमें ये भी लगा हम प्यार देते कैसे हैं, हमें तो पता ही नहीं। पर बाद में हमें रियलाइज हुआ क्योंकि हम प्रेम स्वरूप हैं और हम उसकी बहुत प्रैक्टिस करते हैं, तो प्यार ऑटोमेटिकली हमारे नैनों से, हमारे शब्दों से, हमारे व्यवहार से दूसरों को प्रतीत होता है। तो बस हम अपने अंदर के प्यार को जो सो गया है, कामनाओं के कारण जो कमज़ोर हो गया है, वासनाओं के कारण जो विकृत हो गया है, उसको पुनः जागृत करें, उसके निर्मल और पवित्र स्वरूप को जगाएं और हम प्यार के दाता बन जाएं।
बिल्कुल। तो भ्राता जी मतलब बात ये रही कि मूल रूप से अपने आप को पहचानने की आवश्यकता है। यदि जैसे आपने कहा कि हम हैं ही प्रेम स्वरूप, प्रेम की गंगा, लेकिन शायद हम उस अवेयरनेस में नहीं रहते हैं तो वो प्रेम हम दूसरों को नहीं दे पाते हैं। तो इस अवेयरनेस में कैसे रहा जाए भ्राता जी? क्योंकि कई बार ये होता है कि जैसे हमेशा एक चीज़ देखी जाती है कि जो व्यक्ति सामने होता है उसके अनुरूप ही हमारा बर्ताव होता है, कोई बड़ा है, छोटा है या जिस भी प्रकार के लोग हैं, तो इस बर्ताव में ये जो अंदर वाली जो फीलिंग है कि मैं प्रेम स्वरूप हूँ, वो कहीं दब के रह जाता है, ये कैसे हो?
यही होता है कि एक व्यक्ति हमारे सामने आता है, उसने हमें कहीं कष्ट दिया है, तो वो प्यार याद ना के वो कष्ट उभर जाता है, अरे ये ऐसा है, इसको तो देखना भी नहीं चाहिए।
जी। हम्म। जी।
तो फीलिंग ही घृणात्मक हो जाती है, वाइब्रेशन से बिल्कुल निगेटिव जाने लगते हैं। और हमें ईश्वरीय ज्ञान में ये सिखाया गया कि सब आत्माएं हैं, तुम भी प्रेम स्वरूप हो, वो भी प्रेम स्वरूप है, इस फीलिंग में रहो तो ये प्रेम जागृत हो जाएगा। तो इसकी सचमुच आज बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आजकल घृणा, ईर्ष्या, द्वेष, बदले की भावना, क्रोध, इन सब चीज़ों का जैसे समय चल रहा है।
हम्म।
बड़े भयावह रूप से ये हर मनुष्य के मन में छाई हुई हैं। जब मैं देखता हूँ, आज ही एक ऐसा केस सामने आया कि पति पत्नी युवक, कभी बुजुर्ग नहीं, तीस साल के अंदर अंदर के, बहुत प्यार दोनों में था, पता नहीं क्या हुआ, जो बहन है उसको बहुत क्रोध आता है, क्रोध आने लगा और आज इतनी लड़ाई हुई कि उसने पति को अपने नाखूनों से फाड़ डाला। पति बेचारा जेंटिल है, और वो हाथ भी नहीं उठाया उसने। माँ देखती रह गई, माँ ज्ञान लिया हुआ है, माँ को बहुत फील हुआ। माँ ने समझाने की जब कोशिश की तो वो उससे भी <laughs> आमने सामने हो गई और आखिर पति ने ही बीच बचाव किया कि कोई बात नहीं, इसको शांत हो जाने दो। तो हम देखते हैं कि प्यार, सबसे गहरा प्यार पति पत्नी के बीच में होता है, पर आज उसकी भी बहुत कमी हो गई है। मनुष्य का क्रोध, मनुष्य का अभिमान, एक दूसरे के प्रति कटु दृष्टि, इसने इस प्यार को समाप्त किया है। तो हम पुनः जागृत करेंगे इसे। हम प्यार के सागर की संतान हैं।
उसका प्यार हमें मिलने लगे तो सचमुच हम प्यार देने लगेंगे। क्योंकि जैसा हम देख रहे हैं, इन कामनाओं ने मनुष्य के प्यार को भी निर्बल कर दिया है। है उसके पास, पर ये जो निगेटिविटी बीच में आ गई है, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, नफरत, इन्होंने उस प्यार को जैसे दबा दिया है, उसमें भी निगेटिविटी भर दी है।
हम्म।
इनको हटाना आवश्यक है तो हमें पता चलेगा प्यार हमारे पास बहुत है। देखिए, एक माँ अपने बच्चे को, छोटे बच्चे को बहुत प्यार दे देती है, सारा प्यार उस पर उड़ेल देती है, लेकिन किसी दूसरे को प्यार वो नहीं दे पाती। प्यार उसके अंदर है, लेकिन उसके प्रति जो उसकी निगेटिव भावनाएँ हैं वो उसको प्यार से जैसे वंचित कर लेती हैं। उसे लगता है इसके लिए मेरे पास प्यार नहीं है, चार लोगों के लिए मेरे पास भरपूर प्यार है, पर इन दो के लिए बिल्कुल प्यार नहीं है। इस चीज़ को यदि हम समाप्त करेंगे तो हमारे अंदर का छुपा हुआ प्यार, समाया हुआ प्यार, ये बिल्कुल हमें मान लेना और जान लेना चाहिए कि आत्मा में बहुत सारा प्यार भरा हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
बस उसकी अवेयरनेस में हम रहें तो वो जग जाएगा और हम प्यार के दाता बन जाएँगे और हमारा प्यार, हमारे प्यार के वाइब्रेशंस अनेक आत्माओं को जीवन दान देंगे। हमारा प्यार अनेकों को टेंशन से मुक्त करेगा। हमारा प्यार समस्याओं में फंसी हुई, मैं कहूँगा मूर्छित आत्माओं को जीवन दान देगा। तो प्यार बहुत बड़ी चीज है।
जी, जी। तो मतलब अपने अंदर की इस प्यार को हम जागृत करें भ्राता जी। मूल रूप से जब बात आती है, चलिए परिवार की बात छिड़ गई है तो कि परिवार में बहुत ज़्यादा स्नेह का वातावरण रहे ऐसा आप कह रहे हैं और ऐसा सभी चाहते भी हैं। लेकिन ये जो वासनाएँ हैं या जो अनेक प्रकार की हमारे अंदर कमियाँ आ गई हैं, उनके कारण शायद ये प्यार का माहौल नहीं बन पाता। और किसी एक व्यक्ति में देखा जाता है कि ये ज़्यादा ही है, जैसे अभी पत्नी वाली बात आ गई तो। तो यदि ऐसे में किसी एक में बहुत ज़्यादा ऐसी नेगेटिविटी है तो सामने वाले का प्यार भी कहीं दब जाता है या कम हो जाता है। ऐसे में सामने वाला क्या करे? क्या माहौल को अपने प्यार से चेंज किया जा सकता है?
हाँ, स्पिरिचुअलिटी, हमारा ईश्वरीय ज्ञान, ये राजयोग का मार्ग हमें कई चीज़ें सिखा देता है। क्षमा भाव, दूसरे की बातों को सीरियसली न लेना।
हम्म,
जैसे महात्मा गांधी कहा करते थे कि प्यार को घृणा तुम्हें अवगुणों से होनी चाहिए, अवगुणी व्यक्ति से नहीं, नफरत उन बुराइयों से हो। तो जब हम राजयोग के मार्ग पे चलते हैं तो हमें ये पता चलता है कि ये व्यक्ति तो बहुत अच्छा है, पर इसके अंदर जो क्रोध है बुरा ये है। तो क्रोध एक बुराई है, हम क्रोध को बीच से हटा लेते हैं और आत्मा टू आत्मा सोल टू सोल हमारा नाता जुड़ जाता है तो प्यार का संबंध बढ़ने लगता है।
बिल्कुल, मतलब spiritual प्रैक्टिस की आवश्यकता है।
बहुत ज़रूरत है।
भ्राता जी, आज जो Valentine's Day स्पेशली यदि कहा जाता है तो वो युवाओं की बात आ जाती है कि युवाओं युवाओं में आपस में एक दूसरे में प्रेम का जो इजहार वाली बात होती है। तो कई बार ऐसा होता है कि चलिए संबंध बहुत अच्छे रहते हैं, बहुत दूर तक आगे तक जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पे भी एक धोखे वाली बात आ जाती है। तो यहाँ विशेष करके क्या कहेंगे कि कैसे संबंध बहुत शुद्ध भी हो, उसमें कोई विकृति भी ना हो और जो हमने एक साथी लिया है उनके साथ हम दूर तक जा पाएँ?
देखिए, ये एक बहुत बड़ा विषय है और आजकल युवकों का प्यार कुछ इमोशनल प्यार जैसा होता है, किसी से भी हो गया।
हम्म।
अब वैसे तो लोगों ने ये बात शुरू और ओपन इसलिए की थी कि भाई लड़के लड़कियाँ एक दूसरे के समीप रहकर उन्हें पहचानेंगे, उन वो कैसे हैं, उनके साथ उनका जीवन अच्छा चल सकता है, यात्रा सुखद होगी या नहीं। पर हम देखते हैं कि 20-22 साल के युवकों में ये ज्ञान नहीं होता कि जीवन की यात्रा को सुखद बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। वो तो इमोशनली एक दूसरे से प्यार कर लेते हैं, फिर शादी के बंधन में बंध जाते हैं और भी बहुत सारी गड़बड़ें होती हैं। और फिर जब एक दूसरे के अवगुण सामने आते हैं तो डिवोर्स होते हैं। ये केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसलिए मैं कहीं-कहीं कह देता हूँ, यद्यपि सेंट परसेंट तो ये बात सही नहीं होती कि भाई लव मैरिज सफल नहीं होती है, किसी किसी की सफल होती हैं, पर बहुत सारी ब्रेक होती रहती हैं, क्योंकि कुछ इमोशंस पे आधारित हो जाता है ये प्रेम। और जब उन्हें लगता है ये व्यक्ति तो शराब बहुत पीता है, ये व्यक्ति तो गुस्सा बहुत करता है, ये व्यक्ति तो मुझसे मारपीट भी करता है, क्योंकि जब वो अलग थे तो प्यार और तरह का था, जब वो बिल्कुल समीप आ गए, अब एक दूसरे पे अधिकार हो गया। अब लड़का समझता है ये मेरी पत्नी है, इस पर मेरा अधिकार है, उसको कुछ भी बोलता है, उसकी भावनाओं को हर्ट करता है, उसे मारपीट करता है। और ऐसे बहुत सारे केस हो रहे हैं कि एक डेढ़ साल में ही शादियां ब्रेक हो जाती हैं। तो मैं यहाँ ये कहूँगा कि बहुत विवेकपूर्ण प्यार होना चाहिए। ये जो अंधा प्यार है ये बहुत खराब है। और जब लड़की को पता लगता है कि जिससे तुम प्यार कर रही हो वो तो तीन और से प्यार किए हुए हैं, और जब वो ये देखती है कि उस प्यार का मिसयूज करके लड़का तो छुप गया है, वो बात भी नहीं करता है, तो लड़की उसका क्या हाल होता है। वो कहती है मर जाने के अलावा मेरे पास अब कोई तरीका नहीं बचता जीवन जीने के लिए। ये प्यार का विकृत स्वरूप है। प्यार को जैसे हमने शुरू किया था, पवित्र प्रेम बनाएं, निर्मल प्रेम बनाएं, ऐसा प्रेम बनाएं जो उस समय भी सुख दे और सदा काल के लिए सुख दे। ऐसा प्रेम नहीं जो मन बुद्धि को विचलित कर दे, जो एकाग्रता को नष्ट कर दे और उसके बाद कोई पढ़ भी ना सके।
तो हमें ये जो युवकों के बीच में प्यार है, अब उन्हें ट्रेनिंग कौन दे, उन्हें सिखाए कौन? क्योंकि हाँ
क्योंकि ब्रदर जी वही बात लगता है कि क्योंकि आजकल जो मूवीज़ में जो चीज़ें वो देखते हैं या अन्य चीज़ों के माध्यम से जो चीज़ें देखी जाती हैं, वहाँ केवल प्रेम का जो अंतिम परिणाम है वो वही है जो आप कह रहे हैं कि नहीं होना चाहिए। तो इसमें शुद्धता या पवित्रता का या एक हेल्दी फ्रेंडशिप की जो बात होनी चाहिए वो थोड़ी-सी कम रहती है। तो ये वाली बात थोड़ी-सी उनके लिए मैं समझता हूँ कि एक समझने वाली और अंगीकार करने वाली बात है।
बिल्कुल इसी की ज़रूरत है। नहीं तो क्या होता है, देखिए मेरे पास ऐसे केस आते ही रहते हैं। अब लड़के लड़की का प्यार था, शादी हो गई, अब इतना बुरा संबंध हुआ कि एक साल में जो अलग हुए तो लड़की के मन में सदा के लिए नफरत हो गई। ये लड़के ऐसे ही हैं। और उस नफरत का परिणाम ये हुआ कि उनका चित्त एक विशेष तरह की डिप्रेशन से भरा रहने लगा, जैसे उसने अपने जीवन की संपूर्ण खुशी खो दी।
हुँ, हुँ।
प्यार इसके लिए तो नहीं था। इसलिए मैं अपने सभी युवक, मैं भाई बहन कहूँगा इन्हें, अपने जो हमारे देश के भावी कर्णधार हैं, जिनको बहुत अच्छे अच्छे कार्य करने हैं, जिनको एक सुंदर परिवार देना है, संभालना है, वो इस प्यार को निर्मल प्यार बनाएँ और सुखद प्यार बनाएँ और ऐसा प्यार बनाएँ जो एवरलास्टिंग हो, जो सदा चले। इसलिए छोटी छोटी बातों को इस प्यार के बीच में ना आने दें। देखिए होता क्या है, जैसा कि वो लोग बताते हैं, तुम ऐसी हो, तुम ऐसे हो, फिर ये तो तू मैं मैं शुरू हो जाती है। जब दूर थे वो और प्यार था उनमें, तब ये बात नहीं थी, तब एक दूसरे को बहुत याद करते थे, शायद उनकी याद के बिना और कुछ याद नहीं रहता था। और जब समीप आ गए तब एक दूसरे को याद ही नहीं करना चाहते।
हुँ, हुँ।
तो इसमें थोड़ी संभलने की आवश्यकता है। और मैं चाहूँगा कि आज के इस सुंदर दिवस पर सभी युवक इस पवित्र प्रेम को अच्छी तरह समझ लें। इसको केवल इमोशनल प्रेम न बनाएं, इसको केवल क्षणिक प्रेम न बनाएं, इसको ऐसा बनाएं जो जीवन भर चले और इसका प्रभाव बच्चों पर भी बहुत अच्छा पड़े और दूसरे युवक भी इससे अच्छी प्रेरणा लें।
बिल्कुल, बिल्कुल। मतलब एक विशेष चीज़ यही रही भ्राता जी कि इसमें शुद्धता का भाव रखना बहुत आवश्यक है, इसे विकृत ना होने दिया जाए। कई बार ये होता है भ्राता जी जब प्रेम की बात है कि कहीं मतलब प्रेम के लिए कहा जाता है कि वो हो गया, मतलब हम चाहते नहीं थे लेकिन हो गया। अब जब एक बार कहीं हो जाता है और मन कहीं लग जाता है तो बाकी चीज़ों से ध्यान हट जाता है, जैसे मेरा करियर कैसा होगा या पढ़ाई-लिखाई कैसी होगी, तो इस चीज़ में थोड़ा-सा व्यक्ति फिर उसका ध्यान बढ़ जाता है। यहाँ आप कैसे सुझाव देंगे और क्या सजेस्ट करेंगे यदि कहीं दिल लग गई हो तो अब हमारा करियर और पढ़ाई पे हमारा मन ना लग रहा हो तो क्या कहें?
हाँ देखिए, ये प्यार बॉडी कॉन्शियसनेस पे आधारित है।
जी।
किसी का कोई गुण देख लिया उस पर आधारित है, किसी ने कहीं मदद कर दी उस पर आधारित है।
जी।
और यही होता कि अचानक हो गया।
इसमें कई तरह की वाइब्रेशंस भी काम करते हैं, कई तरह के पूर्व जन्मों के कर्म भी काम करते हैं। लेकिन मेरा कहना यही है, इस प्यार को जरा आत्मिक प्यार बना दें।
हम्म, हम्म।
वो भी आत्मा, मैं भी आत्मा, और हर एक ऐसा संकल्प कर ले कि हम अब एक दूसरे के साथ निभाएंगे, उनके जो अवगुण हैं उसको सामने नहीं आने देंगे। और जो ये अचानक होने वाला प्यार है, इसमें जरा संभलने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत जगह ये हो रहा है, जैसा हमारे भारत में सामाजिक व्यवस्था है, भाई अलग-अलग कास्ट हैं, वो स्वीकार नहीं करते, उसके परिवार वाले या उसके परिवार वाले स्वीकार नहीं करते, फिर वो दोनों कोई गलत निर्णय ले लेते हैं और उस गलत निर्णय का दुष्परिणाम बहुत सामने आने लगता है। दोनों परिवार अशांत होते हैं। कई कई तो ऐसे होते हैं कि बेचारों को मुंह दिखाने की भी नहीं रहती, बिल्कुल निर्लज्ज हो जाते हैं। लोग कहने लगते हैं देखो तुम्हारी लड़की कैसी निकली। तो इन सब से बचें, इसको एक सुंदर स्वरूप दें और इसके बीच में और कुछ ना आने दें। और जैसा आपने कहा, अपने प्यार को इतना विकृत न कर दें कि मन बुद्धि उस दलदल में फंसकर रह जाए और इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो वहाँ ना कर पाएँ, एमबीए कर रहे हैं तो उसको ना कर पाएँ, जीवन में और कुछ न बचे, केवल ये प्यार प्यार रह जाए। ये प्यार का विकृत स्वरूप है। इसलिए अपने जीवन में एक सुंदर बैलेंस लाएं कि जो कुछ हम कर रहे हैं, जिस एजुकेशन में हम चल रहे हैं, पहला प्यार हमारा उससे होना चाहिए। इसलिए मैं जैसा कहा, आत्मिक प्यार यदि होगा तो हमारा प्यार डाइवर्ट नहीं होगा इस तरह।
जी।
और जो हमारा फील्ड चल रहा है, हम किसी जॉब में हैं या अ, किसी विशेष तरह की एजुकेशन, कोई विशेष तरह का कोर्स है, उस पर हम पूरा फोकस कर सकेंगे और फिर ये प्यार भी हमारा हमारे लिए एक शक्ति बन जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। दादाजी, ये, ये भी कहा जाता है कि हमारा प्रेम प्रकृति से भी हो, क्योंकि प्रकृति हमें इतना कुछ देती है। राष्ट्र प्रेम की भी बात कही जाती है, तो प्रकृति और राष्ट्र से भी प्रेम आज के दिवस पे जरूर इसके लिए हम संदेश चाहेंगे कि किस प्रकार हम प्रकृति और अपने राष्ट्र से भी प्रेम करें।
बहुत ही अच्छी बात है, आज ये Valentine's Day है और केवल युवकों के बीच ये प्यार नहीं, माँ बाप बच्चों के बीच भी ये प्यार है।
जी, जी, जी।
और ये जो प्रकृति जो हमारी पालना कर रही है, हमारा इससे बहुत प्यार कि हम इसे नष्ट न करें, इसने हमारी युगों से पालना की है।
हम इसको पवित्र वाइब्रेशंस दें। हमारे राजयोग अभ्यास में हम जब प्रकृति को पवित्र वाइब्रेशंस देते हैं तो प्रकृति में सतोप्रधानता आती है। ये प्योरिटी प्रकृति की आंतरिक मूल शक्ति है। इससे प्रकृति पुनः सशक्त बनती है। जैसे लोग ये तो बहुत बोलते हैं, भाई पेड़ काट दिए, जंगल खत्म कर दिए, इसलिए हमारे जो इम्पोर्टेंट जीव जंतु थे वो भी नष्ट हो गए, धुआं चिमनियों से बहुत भयानक निकल रहा है, ओजोन में बड़े छिद्र हो रहे हैं, ये सब बातें तो कहते हैं ग्लेशियर पिघल रहे हैं, संसार विनाश की ओर चल रहा है। लेकिन इसके सुधारने का तरीका, प्रकृति से हम प्रेम करें, उसको पवित्र वाइब्रेशंस दें। राष्ट्र प्रेम बहुत बड़ी चीज है, इसकी डेफिनेशन भी बहुत गुह्य है। अनेक लोग कहते हैं बस हम तो देश से बहुत प्यार करते हैं, पर देश के धन को विदेशों में भेज देते हैं, ये प्यार नहीं है।
<laughs> जी।
देश के लिए कुछ ऐसा काम कर बैठते हैं जिससे देशवासियों का सिर झुक जाए, ये भी प्यार नहीं है। देश के लिए कहीं मर मिटने की बात आ जाए तो पीछे हट जाते हैं, ये भी प्यार नहीं है। जैसे स्वतंत्रता के संग्राम में अठारह सौ सत्तावन से और जब तक भारत स्वतंत्र हुआ चलता ही रहा वो संग्राम, इसमें कितनों ने कुर्बानियां दी, वो सच्चा प्रेम था। लेकिन हम अब एक इस प्रेम की परिभाषा एक और कर दें, हम अपने इस महान देश को पुनः सर्वोच्च शिखर पर ले जाना चाहते हैं तो हम सभी भारत के वासी चरित्रवान बने, नैतिक मूल्यों से भरपूर बने, अपने देश में प्यार की गंगा बहाएं। आपसी जो संघर्ष है, जो देश को कमजोर करता है, जो दूसरों के मन में टेंशन पैदा करता है, उसको समाप्त कर दें। ये हमारा सच्चा देश प्रेम होगा कि हमारे देश में हर व्यक्ति निर्धनता से ऊपर उठे, बहुत अच्छा शिक्षित हो, और शिक्षित नहीं दीक्षित हो, नैतिक मूल्य सबके जीवन में भरपूर हो, हम ऐसा देश प्रेम दिखाएं।
हम्म।
और तीसरी भी एक चीज है जो हमारा परम पिता है, जिससे हम युगों से प्यार करते आए, अननोइंगली, पहचानते नहीं थे, पर ऊपर को हाथ करके उसका गुणगान तो हम करते ही आए। अब उसने आकर हम सबको बहुत प्यार दिया है। तो मैं अपने सभी भाई बहनों से कहूँगा, अब जरा परमात्म प्यार की अनुभूति करें।
हम्म।
भगवान प्यार बांट रहा है, वो प्यार का सागर है। हमने उसके प्यार का रस बिल्कुल चखा है अच्छी तरह, और उस प्यार में जीवन निर्मल और पवित्र बना है बहुतों का। तो मैं सबको कहूँगा, आज के इस प्रेम दिवस पर परमात्मा से भी प्यार करें और आपस में भी निर्मल प्यार करें। ये जो ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, तेरा मेरा, ये जो नफरत भाव पैदा हो गया है, जिसमें प्यार फिर एक दिखावा रह जाता है, इन सब विकृतियों को समाप्त करके एक सच्चे प्यार की सरिता चारों ओर बहाएं।
हम्म। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी, आपने इस Valentine's Day पे, प्रेम के दिवस पे सभी से हम सुंदर प्रेम करें, उसकी सबको प्रेरणा दी है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मित्रों, बहुत सुंदर संदेश भ्राता जी ने हम सबको दिया है कि सचमुच इस प्रेम दिवस पे हम सबसे प्रेम करें और सचमुच सच्चा प्रेम तो उस परमात्मा से किया जाना चाहिए पहले, क्योंकि वही हमारे मुक्तिदाता हैं, जीवन मुक्तिदाता हैं, हमारे पालनहार हैं, जिन्होंने हमें इस संसार में भेजा है। और व्यक्तिगत रूप से मुझे ऐसा लगता है कि यदि उस परमात्मा से, जिसके लिए शुरुआत भी मैंने की थी कि गॉड इज़ लव, यदि उस प्यार के सागर से सचमुच हम जुड़ जाते हैं, उसके प्यार का अनुभव करते हैं, तो हम प्यार से भरपूर हो जाते हैं। क्योंकि चर्चा भी हमारी यही हुई ना कि हम प्यार की चाहना तो रखते हैं, लेकिन शायद प्यार दे नहीं पाते, क्योंकि हमारे अंदर ही प्रेम नहीं है। यदि परमात्मा से जुड़े रहेंगे, उस प्यार के सागर से जुड़े रहेंगे, तो प्यार अंदर आता रहेगा और वही प्यार हम दूसरों को भी बांटते रहेंगे। और ये जानना भी बहुत आवश्यक है कि वास्तव में लाइक और लव में अंतर क्या है, क्योंकि हम शायद यहाँ अंतर नहीं कर पाते और इसी कारण जो शुद्ध प्रेम है और विकृत प्रेम है उसमें भी हम अंतर नहीं कर पाते। परमात्मा से किसी ने पूछा कि लाइक और लव में क्या अंतर है, तो उन्होंने यही कहा, यदि तुम किसी फूल को लाइक करते हो, चाहते हो, तो तुम उस फूल को तोड़ लेते हो, लेकिन यदि तुम उस फूल को प्रेम करते हो तो तुम उसे तोड़ते नहीं हो, लेकिन उसकी जड़ों में पानी देते हो ताकि वो और पुष्पित हो, पल्लवित हो, सुगंधित हो। तो वास्तव में प्रेम बहुत विशुद्ध है मित्रों, जो आपस में एक दूसरे के लिए स्नेह को बढ़ाता है, सम्मान को बढ़ाता है, सहयोग को बढ़ाता है और आपस में ये जो एक आपसी केयर है उसे बढ़ाता है, जिसकी आज के जीवन में बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। तो ये केवल दो युवा प्रेमियों की बात नहीं है, Valentine's Day की बात, ये तो सबके लिए है। हम अपने छोटों को भी प्रेम करें, बड़ों को भी प्रेम करें, स्वयं को भी प्रेम करें, अपने परिवार को, साथियों को भी प्रेम करें और साथ ही जैसे बात हो रही थी, प्रकृति को भी, राष्ट्र को भी प्रेम करें। तो आज की इस Valentine's Day की आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। स्वयं प्रेम स्वरूप रहते हुए सारे संसार में प्रेम की गंगा बहाएं। नमस्कार।
तनाव मन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभल ले, है इसी में शान। दूरियाँ दरारे मिटाए मन से, जीवन बन जाएगा खुशियों की खान। खुशियों की खान। कहता है ये समाधान, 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 समाधान।
धैर्य और दृढ़ मनोबल से कर दे तू पल भर में मुश्किलें आसान। कथनी समकरनी के पावन जल से स्वर्ग बन जाएगा सारा ये जहान, सारा ये जहान। कहता है ये समाधान, समाधान, समाधान।